हेलो दोस्तों हमें आपके बहुत सारे यह जिसमें आपने अपने समस्चाओं के बारे में निखा है और हमसे उनका समाधान भी मांगा है इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हमने आज एक प्रश्न चुना है जिसके बारे में हम इस सेशन में बताए हमारे व्यूवर डिपते हैं कि उन्होंने आप मिने पहले वैसेक्टम्य कराई थी उनको एक बच्चा भी है और अब वो और बच्चा नहीं चाहते है पर अब उ वैसेक्टम्य को हिंदी में नस्बंदी कहते हैं जो कि पुरुष करवाते हैं परिवार नियोजन के लिए और बहुत ही कम लोग चाहते हैं कि वैसेक्टम्य करवाने के बाद भी कम से कम तीन मेहों तक आपको बर्थ कंड्रोल अपनाने चाहिए अगर आप प्रेग्णेंसी पास ही सर्वाइब कर रहे हैं इसलिए यह हमेशा अच्छा होता है कि 12 हकतों के बाद जाकर आप एक बार डॉक्टर से अपनी जाज करवा रहे हैं कि आपके वीरे में स्पाम है भी या नहीं अगर आपका रिजल्ट नेगेटिव आता है तो फिर आपकी सेजरी या नहीं आपका आपकी वाइप को ब्लेम करना ठीक नहीं सबसे पहले आप जाकर आपने भीरे के जाज करवा लिजीए कि कहीं उस में शुक्राणों तो नहीं हैं अगर हैं तो आपकी निजबन्दी फेल हो गए और अगर नहीं है तो आप एकने वाइप से बात करके इस ब को पता चल सकता है कि बच्चे आपका है या नहीं तो वो है डिया टेस्ट थंड़े दिमाग से इसके बारे में सोचें व्यूवर्स की जानकारे के लिए बतातू कि जब भी आप बसिक्टर में करवाने के बारे में सोचें तो 100% शौर हो जाएं कि आपको और बच्चे नहीं चाहिए क्योंकि अगर आपने एक बर बसिक्टर में करवा लिए और अगर इस सकसेस हो गई तो इस बात के चांसेस बहुत कम हैं कि इसे रिबर्स करवाए जासके अगर बहुत एक काबे डॉक्टर के द्वारा भी आप इस हजरी क करवाते हैं तो भी इस बार के चांसेस 50% ही रह जाते हैं कि आपकी सजरी डिबर्स की जा सके इसलिए कहीं ऐसा ना हो कि आपको जिंदगी भर का बस्ता वह जाए जाए वैसक्टर में कि एक से तीन दिन के वीतर आप उतने काम पर जा सकते हैं पर हां इस बात का ध्यान रख क्ले हैं, कि वैसक्टमी कर वाने के साथ दिन तर आप सेक्स ना करें क्योंकि अपके घाब फोले का खथरा भी हो सकता है और आपको दर्दवी होंका । कहीं नाहों को इस बात की चे्टा होती हैं कि वैसक्टमी के बाद उनको प्रॉस्टेट कैंसर हो सकता है तो मैं आपक आपको बस इत्रमी के बार में पूरी जंग करेंगे होगी आगे भी आप हमें इसी तरह एमेल देज़ते रहें और हम आपके प्राउब्मस के सॉलॉशन को लेकर इसी तरह आगे रहेंगे टेक क्याप, इस्टेहाल बताईए, च्या परिशन है आके डॉक्टर मेरी समस्या यह है, कि मुझे हर समय लगता है कि मेरी गयोनी से कुछ बाहर आ जाएगा बहुत अंकॉम्फिटबल लगता है, मारवाल लूब इचाना पड़ता है और सेक्स के ताइम बहुत बें होता है और अगर आपके को सुझाब है, तो वो भी आप हमें इमेल पर लिखकर भील सकता है हमारे आने वाले वीडियोस को देखने के लिए आपके अपने चैनल लाइब केर को अभी सब्सक्राइब करें